अमर्ता प्रितम दी पुस्तक सफर नामांदा अगला लेख है मेरा अपुल पात्तर कुछ देर होई एक मेर बान पत्तरकार ने स्वाल कीता सी अमर्ता तेरे नावलांदी पात्तरे ने सोने हुंदे ने के नानू उनानू इस दुनिया चु जियोंदी रेना चाहिद है पर उ अक्सर मर जान देने जिवें ममता नीना रेखा की तु एंजनी सोच दी के नानू मरना नहीं सी चाहिदा जवाब देता सी डॉक्टर देव वाली ममता अलने वाली नीना एक सुवाल वाली रेखा मैं खूद केंदी सी ए जियोंदी रेन पर इजमें जियोंदी बढ़ियां ही नी सी दोहीं पासीं बलदी शमा वांग इलट लट बढ़ियां ते फिर मुख गएंगा एक दिन नीना ने मेरे सुपने चाके मैंनु वहोई गल पुच्छी सी पतले जे सौले जे ते कूले जे मुँ आली नीना बड़ी विल्क के आखन लगी मेरी कोई उमर सी न दुखा जोगी तू मेरी कहाणी इंज क्यों कड़ देती मैं रुंदी रमा तेनू चंगा लगदै ए तो की कीता मेरे नाल मैं सुपने चाई नीनानु कोई ज्वाब नी सी दे सकती फरोधा पतला जया सौला जया कूला जया मुँ मैंनू कई दिन चेते होंदार या माननू एक केर जीप होंदार या फिर भी उन्हों मैं अपने नावलां दाओ पातर नी आख सकती जड़ा प पातर सी अशूर नावल्दा राजन इक सी अनीता नावल्दा सागर ते दिली दे अंगलिया नावल्दा सुनी पावी हकीकत विचो ब्रेया मुँ सी पर फेर भी नेक मुँ आवाले से मून मैं अपने अपोल पातर नहीं आख सकती पावी दा तस्वर करांता जे भी नजम लिख सकती हैं तेरियां यादां वहोत देर हुएं जलावतन हुएं जियोंदियां के मुझा कुछ पता नहीं जाराल गई सी एस विच एक बूंद तेरे इश्क दी इसलही मैं उमर दी सारी कुड़तन पी लई इसलही के वक्त पाके ए मूं वो मूं नहीं रिया जिनू तू I mean which में दा हिस्था बन गया डॉक्टर देव वांग चुप नलों टुट का उए चुप दा हिस्था किरन नलों टुट यह मीं फिर रलिया हुए या में विच रलेया हुए में दा हिस्था पिंजर दी पूरो ने जदू आख्या सी पावें कोई हिंदू कुडी होगें रंग दा पत्ता नावल दा एक पातर जदो आखता है, असी रंग वाली बाजी जेत लंदे, जेतु दुखेवी रंग दी ला देंदी, तद दुझे लफजांच उसे पातर दी हसरत में अपने लफजांच आकरी सी, असी रंग वाली बाजी जेत लंदे, जेतु दुखेवी अंग दी ला देंदा बंदर वाजा नावल दे कमीने जदों अपने महभूबनों खत लिखिया सुमेश तरम दे समाज दी इज़त आबरू दे किने सोने फोलने तेरे फोल दानाच मैं लाव अंग सजया हुया तेरा कर तेरी मुहब्बत रावां दी तूडवा अंग तेरे प हिरोई से इसे तरह एक सी अनीता दी मुख पातर अनीता दी मत्थे उत्ते जदों मौत दा मुड़का आजन्द है मुड़के दियां गोल-गोल भूंदा अख्रा वर्गियां होके रहे कह रहें हों दिया हन जिननाचर किसी औरत नों जिनों साच दी तलाश होगे उदा बच पर जेड़ा पातर पूला यानी पूलदा हुए जाक नमबर छती नौवल दी मुख पातर अलका पातर अकसर अपने लिख कांदी नुहार लेंदे आई हा पर अलका जया पातर है जिदी नुहार में वेख दी रह गई है उ मेरी कलम बिच्चों ही कागस उत्री सी पर जियों में यो गल्लां करन लगी मैंनू जापिया मैं उदे मू अल तकदी रह गई सा तवारी एक गवा है उनू तुर्दीन में उथे पॉंच दिया वेख जिते पाप ते पोन दा हाथ नहीं पॉंच सकता दुखा वाला डलडू तू मेरे कन्ने दे दे ते होई जा गाड़ी मेरे ताल का पहली वार एक औरत दे हुसंदे पर चल्लत अर्थानलों तुटके औरत दे हुसंदे नमे अर्थ देन दिये पुमार शोरत दे औरच बड़ा फरकुंद है शोरत तो अनू अपना आप सम्ज़न्च मदद नहीं कर दी पैसा भी मदद नहीं कर दा पर औरत तो अनू अपना आप जानन चो उस तरह ही मदद कर दीए, जिमें तो अड़ा हूनर, क्योंकि मोहबद भी हूनर वांग अपने हिसा हुन दीए, अपनी आखा वांग, अपनी जबान वांग, शायद ये तुम वी वाद ये अखा नहीं हुनदी, ये अखा दी नजर हुनदीए, नजर भ अबूब कुमार वास्ते वी ते अलका दी लेकक मेरे वास्ते, अगला लेक है, साहित ते अशलीलता, अर्थांदा नगीज टकरनू, मैं उना दे गाल चे लफजां दी बांप वाई सी, ये लफज खोरे किसे मर्याता ते नहीं रुक दे, अज जोही लफज अर्थांदा र करके मुड़े हान। ते शर्म सार मेरे सामियाक नहीं जुक दे। ए नजम में एक जई सायतकार बारे उदे अपने वल्लों लेकी सी, जो कुझ कुझ जाती फाइदयां ले, कुझ खास राजी नीत कटनावानू, मोड तोड़के अपने पाठका आगे पेश करता रहा, पर क कुझ कटनामा वेच जदों बहुत स्पष्टता आगे, लोका नोना बारे पुलेखे पाने ओखे हो गए, आलमी राये ने ओधी कलम नू चुठे आदता, तो ओधी शिर्मिन दी कलम अपने कहेल लई, कई बहाने लपन जोर वी खोबसूरत लपसानू वर्तन लगे, ए किसे खोबसूरत लप्यान कीता होया, किसे जिसम दा सूखम तो सूखम वीर्वा भी अश्लील नहीं होंदा, तो जिन्दगी दे अमल तुप्टे होया, साथ बचन भी अश्लील हो सकते हैं, कहानी नावल दा विशा कोई भी हो सकते, बिमार रुचियां दा पातर होई, पर पर खिको हैं, कि लेख कोदे ब्यांच लज्जत नहीं लन्दा, एक स्टडी पेश करदा है, तो दा समुच्चा पर बाव इन जिठदा है, कि ओ कहानी एक सस्ते स्वादले लिखी गई है, जाएक डूंगे अध्यन दिखातर, सेत मंद द्रिष्टी कोन, हर पीडी गडी चो चारक कीमतां दे चौक्टे अंच नहीं समा सकते, इमील पत्थरां दे चेन नहीं बंदा, इविशाल हर्यावल्दी खुल हुंदा, इपार्ती फिल्ममंग नहीं हुंदा, जिते किसी औरत नो इखलाग तो डिगी होई, साबद करना होगे ता होदी हाथाची सिगरेट फड साबद करना हुंदा है, इसलिए कई बार साहित वेच अज दी और उप्पी होई अशलीलता, कल दी अशलीलता नहीं रहने, सेक्स दा ब्यान अपने आप अशलील नहीं, जियो कहानी जा नावल्दी किसी पातर दी मानसिक हालत नो एनलाइज करन दी लोडवेचों आया इसलीलो दो मनदा है, जदो लेखक दे सामने एक पातर दी डूंगी समस्या ना हुए, सगों कुझ पाठकां दा सस्ता जया स्वाध हुए, ते एको यू लेखक करदा है, जिदे कुल जिन्दगी ते तजर्बयां दी अमेरी ना हुए, ते उदे अंदर ले दिवालीये पन दी निशानी हुए, उदी मानसिक निपन सक्ता दी निशानी हुए, असली लेखक लईपा में कुझ भी उदी जुरत तो परा नहीं हुए, पर इस जुरत नो एक चंडे वांग हाथ जफ़ड के मान चुते नहीं खिलोंदा, इस जुरत फुलां दी खुश भूवांग उद स्याज वस्ता हुंदी, ति जिदे लेख जो कुझ भी हो दी स्याज वस्ता है, उदी अश्लील नहीं हो सकती, सेक्स दा वास्ता सिर्फ स्रेई नाल नहीं होंदा, इस अब तो वड़ा वास्ता कदरां कीमता नाल होंदा है, इते मैंनो आइन रेंड दा फल्सवा याद आया, Tell me the woman who sleeps with And I'll tell you the mind of the man इसे तरहां कदरां कीमता नालों ते पातर दे डूंगे भी श्लेशन नालों निक्डे होय सेक्स ना बयान लेखक नू लेखक दी डिगनिटी तो विरवयां कारतें दर जिते कदरां कीमता खतम हुंदिया हान साहित दी हद दो बार हो जाती है पर जो कुछ साहित दे के रिच है ते मैं उन्वों स्लेशन दी सदाचार ना दी दो हिस्यांच नहीं बढ़ सकती साहित सिर्फ इना दो हिस्यांच बढ़िया जा सकते वेल रिटन जां बैडली रिटन अगला लेख है लेखक दे कमिटमेंट एक रुमानियन नजम वेज एक शायरोज कुरसियां जोड़दायते उन्हा कुरसियां नो मुखाद्ब करके अपनी ये नजमा सुनादायते उन्हों तसली है कि खाली कुरसियां को ना उत्षा दा दिखावा हुंदे ते ना उना कुल सेंसर करने वाड़िया मुरा हुंदे है पर एक खुदी मान दिये तौलद बहुत थोड़ी लुकां दा नसीब है अज लेक कांदी बहुत ही गिंटी उना उचियां कुरसियां दे मूल तक रही है जिना कुलों कदी-कदी खरैती उत्षा मिल जांदे जापता हुना दा इतबार अपनी होंद विच नहीं खरैती उत्षा विच जाती स्थापना दिया बैठका विच कल्च्रल पर नीचर बढ़ना दी होंदा सब तो वड़ा सब इते एक एंदी लोड नहीं रहा जांदी के स्थापना सिरफ लेखकानू निवाज सकती है जो दी पर कर्मांच बैठे होंद बे नियाज लेखकान दी स्थापनानू लोड नहीं होंदी मेरा ख्याल है के असल लेखक सिर्फ अपने पाठकान यार रगांच जी होगा उना दियाँ सूच्छा इनना सोपनियांच, कोई सनस्था कदी उदी प्रेधना नि बन सकती। सनस्थावाँ की ते कमानू संबन संबाड़नच, किसे हद तक सहाई हो सकती हैं, पर ओ किसे नमी केर्थ न प्रेधना नि हो सकती हैं। सगों समकाली फैसलेंच संस्थावां दियां, वल्त जान लिहाजी चोणा, चंगी फले राउते तूड तों दखिलारंदा कारण बन जन दिया हैं। जो पाठकान वी गुमरा कर दिया हैं ते साहिल ते कीमतान वी। मेरा ख्याल है लेखक दी कमिटमेंट सिर्फ अपनी सोच दी मानदारी ना लें। बार ले किसे वाद नाल नहीं, वाद हमेशा सीमत लिहांच तुरती हैं। उन विच किसे शंके दी जा किसे उन दी जा असेमती दी रियायत नहीं हुदी। इतंग जुद्धी नित रापई पैरानू रास नहीं आ सकती। इक इसे सच्चाई नों इकको कोन तो विखन वाली हालत हैं। जो इक लेखक दे दिस सदे नों गिठां ते गजांच सीमत कर दें। लेखक पड़ी हद तक किसे वाद नाल सेमत हो सकता हैं। पर असेमत होन दे हक विउराख में रखता है। इउदी इमानदारी दा तकाजा होन दे। राज जांपोख रच नात्मक शक्ती नों दोहां विच्चों किसे दी मोहताजी नी हो दे। इसे तरहां गुमनामी जा शोरत लेखक हर हाल चे लेखक हैं। दोहां हालतांच किसे दीन में। दोहें हालतां ओदे पिंडे उत्ते पई, कूले जंक और एक अपड़े वंग हो सकती हैं। पर ओदे पिंडे दा मास नहीं बन सकती। मेरी पच्चांच सिर्फ ओ लेखक लेखक हैं। जो रुसी शायर अंद्रे वोस नेशेंस की वांग ए सोच सकता हैं। कि असी गौंदिया मच्चियां ओ सनु जाल पाके फड़ सकती हैं। सनु पोन तल के अपणियां दावतांदा शिंगार बना सकती हैं। परसी मच्ची दे कंडियां वांग ओना दे सांगच जरूर अड़ जावाने। अगली कहाणी, अगला लेख है कोसी खुश्बो। किताब अगल नुवा मंडल खुलिया, एक किताब चुकी, एक रखी, एक चुकी. ते सरसरे नजरे वीखरेगी यों सर सरसरे ना रहे। अज जमे, शाम, शहर ते नहीं, हस्पञते नहीं सिर्फ मेरे बिस्तरे तेी पहरे। सामनी दिवार चे चार दर्वाजे हन जो दिवारां साधे रस्तियांच खड़ियां हो जान्दियां हन उनाच कोई दर्वाजा क्यों नहीं हुन्दा मैं सोच रहा सांग के शर्मिंदगी विचे उपजिया हासा किस किसम दा हुन्दा हुएगा शायद एक नजायस बच्चे वरगा दुकान वल्यां दा नौकर उपर ले शेल्फ विचो कुछ समान ला रहा सी कि अचानक डिग पया शोकेस टुट गया ते डिगे होई बंदेदा लहू शोकेस ते टुटे होई शीशी होते इंज फैल गया जमें होदे होते इक आदमी दी कोट्रेट बंगी होई नर्स ने ट्रे विचो शीशे दी स्रेंज चुकी शीशे दी ट्यूब विचो दवाई परी जिंदगी शीशें ते यह नी निर्बर के हो हैं मैं ओधी अंगला मल वेखी जारी सी क्यों ता शीशे दिया नहीं ते मांच स्वाल उपजिया जे आदमी शीशे दा हुन्दा हर कोई दूजे दे मांदी मैल वेख लिया करदा पर आदमी जे शीशे दा हुनदा तो बरसाद पत्रांदी होने से रंगांदी नहीं सी हो सकते हैं प्यास होठाओं ते सिक्री बन के आ जमी हैं पानी ये वादी तंज में पानी दे नाम तो यह वाकफ होठाओं ते बरफ छोंडी सोचदां पर बरफ टुट दी नहीं अंकल अपना देश के थे है मैं उन्हों गलोब ते उंगल लाके दस देना, उफे रागती है, ऐस मुंदर अंकल, जे अपने देश दी था, मैं इस मुंदर हुंदा ता आपकार किते बना दे, मैं उन्हों पतंग नी उडान दे, नेलो हित रंग दी पतंग वे कि मैंनू होमर याद आ गया से, होमर जिने परपल रंग दा मेताफ़र मौथ देव दासील वरतिया, साई चाल रहे सन, मैं बराबर सपर दे हां, इक उच्चे पहाडो ते पाणी दे दो कुंड नजरेएं पहन दे हां, इक कुंड च लाल पाणी या इक ज नीलो हित रंग दा, लाल रंग दे कुंड च हंस्तर दे हां, नीलू हेत रंग दे कॉंडच, नीलू हेत रंग दे हांस तर दे हां अचानक इस कॉंडच वोईक चेरा उपरेया ओमर मैं उची देखे पुकारेया उन्हीं हाथ दे शारी नाल मैंनू कुछ समझाया फिर कॉंडच तर दे सब हांस लमियां तोना लई तिक्यां तिक्यां चुन जान लई होमर वलनस से उन्हों मारन ले जिवें उन्हें कोई गुणा कीता हुए किसे ने मेरी बाव फाढ लई ये वेगदाँ ईस सरिता है उन्मैनू निलू हेत रंग दे कुंडवल खेच रही है उदे कपड़ें वल बेखदां विया तों एक दिन पहला जदों मैंनो आख़ी बार मिली सी उन्हें एसे रंग दा सूट पाया सी कैंदे ने मरन समय भी उन्हें हो सूट पैन रख्या सी हने रा किसे समय भी मरीजाउं ते डिख सकते रोशन दाना दे शीशेयां दा सुर्ख रंग मरीजाउं ते क्यों नी डिखतां दा पर जे सुर्ख रंग नालो नीलो हेत रंग पैलन डिख पे एं इश रोशनियां वक्को वक्रे मूँ लेकें उढ़े हां लाल भी हरावी पिडावी नीलावी दि अचानक मैनौ मासको दे आठ गैलरी जो वेखी हुई एक तस्वीर चेते आज़नी है लाल कोड़ा यह उस गैलरी दी एक बहुत मशूर पेंटिंग है इद भी चितरकार ने सुवार दे मन दी हालत कोड़े दे रंगच पाके उस हालत दे छिना नू पकड़न दी कोशिश केती है जाप दे मास्को दे आर्ट गैलरी चुवी खड़ियां ते दिली अपने कमरे चुवी बैठियां ते हाथ जपड़ी किताब दा पहला सफ़ा कड़ के वेख दियां नावल दा ना है तो पदर्या दी दोस्ती ते लिखक दा ना है जगजीत ब्राग ते फिर नावल दियां उन्हा सतरण वेखन लगपे नियां जना दा चेरा शीषेच वेखन तो कतर हो दा है क्योंकि शीशेच उन्हों किसे उस चेरे दाग स्वी देस्था है जिन्हों कदे उन्हें पूरा चेरा बन जान दी जाज़त नई सीदिती उदे बच्चे दा चेरे ते फिर खिला विच्चों ए हासा उतर के उदे कमरेच पई पिकासो दे चित्रवली कुड़ी दे खोठां ते सिमट जान दे ते मैं किताब दियां सत्रा मिचों निकल के योगो सलाविया दे एक आठ गैलरी विच पिकासो दियां तस्वीरां दे नुमाइश्च पहुन जानने है मनुख दा कोई चेरा वी पूरा मनुखी नहीं किसे विच पेट दा मुम बने हैं किसे दे सिर्थे पता ने की दे सिंग निकलाई हैं किसे दे भूलां ते पता ने की दा लगू मलया हुए हैं ते लगदे मैं योगुसलाविया विच्वियां ते हिंदुस्तान विच्वि किताब दे वर के हिल दे हन। यवे किसी पेंटिंग दे भूल फर्क दे हूं। जिन्दगी मेरे लिए कुछ इस त्रेंज में कुई गुलमोर दे फुलावडी टान पिगले हुए तारकोल च डुब जावे है। किताब जी हत विच्च है कि मेरी बच्ची दी अवाज ओं दिये। ममी इस कोनेच वेखो इस हनेरे कोनेच वेख दिया। कोनेच कोई एक सौफुल डड़े चिटे दे कोवारगी खिड़ पए। एक गमलेच हस दे पए। बिजली दे शेट मूँ बच्ची ने कुछ इंच परता जिता है कि रोश्णी ने उस कोनेवल पिट कर लिए। फुलां दी चट्याई लिए शायद सलेटी रंग हनेरा जरूरी सी। ते वेख दियां बच्ची दे मूँ तेक गुलाबी जी रोँ है। कोनेवल जान दिया। फुलां विच चो एक ठंडी जी मैक दी थां कोसी जी खुशबू अन दी है। ते वेख दियां बच्ची दे गमले चो किकर दी के टाणी गड़ के। टाणी दियां कोई एक सो सूड़ां विच मक्की दे कोई एक सो खिड़े हुए दाणे परोई है। बच्ची दे लफजांच पॉपकॉर। हासा आजांद है। लगद है हाथे च्वड़ी हुई किताव दा पात्तर जो स्वन्त भी हस प्याते कह रहे हैं मैं ठीक आख्या सी न कि आज जमी शाम मेरे शैर थे नहीं हस ताल थे नहीं सिर्क मेरे बिस्तर थे प्यारी है। मेरे बिस्तर भी किसी यह हुजे कौन ने चाय है। ते होन मेरे चाती दी मिटी विच्चो इश्क दे ते सुपनेयां दे फोल नहीं खेड़ दे। मेरे जिन्दगी देते जर्बे मेरे पिंडे उते जिनियां भी सूड़ा मांग उगे हुए हैं। मैं सारे लफसोना उते पठे जो कुझी हुई मक्की दे दान्या मांग लाई हैं। इना दी भी एक खुशबू है पर ठंडी नहीं बहुत कोसी है। अगला लेख है दिवान गी इक हासल। पाट्टे होई लीडियां वर गी दिवान गी नहीं सुची रत वर गी दिवान गी पान्यों दियां नाडांच बग दिये। दलीप्टे वान दे नमे नवल इह मारा जीवनांदी पान्यों पड़न वाड़े दे कलेजेच रुग पार लगदिये। लोग गीतां दी सुंद्री वांग नहीं मिटी दी मैक वांग। लोग गीतां दी सुंद्री हमेशां सेरुते हुसंदा पार चुपके तुरती हैं पर पान्यों हुसंदा पार सेरुतों लाके तुरती हैं। लोग गीतां दी नाइका कोई सुन्दरी हरी चमकवांग मिटी ज उगी होई दिस दिये, पर लोग जीवन दी नाइका इपानों मिटी नल मिटी होई होई, पर एक रुग है जो कले जेच पर आजांद है। इक दिन थालीच दाल पाके चुग दी पानों दी गुवन्डन आख दिये, की नरैन खालन दे मांदी दाल। इक दिन खबरनी आख दासी है के मां वै कर देन। तपानों नू सुर्थ फिर दिये, हां साथ एता खानदानी मांदी दाल। चेत्ता इनी सीर्या, होर आथने कजिय करना सी, सरवर नू बड़ी चंगी लग दी सी, तिये दिन आख दिन दासी मां तरल। इये अपानों दी दिवान की, पाट्टे होई लीडिया मर्गी नी, सुची रत वर गी, उदी ये नाडान चोड़ दी। जिडे मर्दनाल उदा इश्क वर गा रिष्टा सी, उजो दो का दी हतों कतल हो जन्दा है, उदी दिवान की मौत दा सिद्धारा लग दी, जिन्दगी दो जड़ राते पैजन्दी है, तो दूसरे मर्दे का रवस्ती पुल पुल जन्दी, मोठा दी थावे मां चाड़न लग देंदी है, उदी तीमिया होर हुंदिया ने जो दगा दे आते विशाल में, तीमी दा ते तर्ती दा की मारना होया, जिन्दे अग्वे हाथी ने चकना, मैं स्वेर तो नीट्षे पड़ रही सा, तरकाड़ा मिले अंग्रेजी दे बहुत बरीक टाइप दा जदमत खांते पार पिया सी, ता नीट्षे नू छड़ के दलीप दा पर तलवार दी मुठ्धुनों हाथ पोना काफी नी हुंदा, ये भी ज़रूर पता होनां चाहिदा के तलवार के दे ले फड़नी है, जे कोई सची नफरत दे काबल ना मिले, सब गिलानी दे काबली हून, ता तलवार नू मिट्टी च दब देना ही जंग्र, ते जा प्रि पानो नियारी है, चंगे जा माडे आखे जानतों निर्वासता, इको दिवानी रूप, जिदी कल्पनाच नीच्षे ने सब लोकानों बिमार आख्या सी, they are ill and diseased with public opinion, ते पानों इस public opinion नू सिर्फ अपने नाडवी नी चंड दी, उदूजियां दे कपड़ें उत्तों भी पैसने नो मित्टी वांग चाड दी है, उतीवियां होर हुं दिया हान, और खबरें मेरी बर के हुं दिया हुं, आनो पता नहीं मेरी हात्विच ली, पहली किताब किस वड़ी मेरा पुतर चुके ले गया सी, उसे वड़ी पता लगा, जदिकाब मेरी कुड़ा के अक्षन लगा, दस पोग, जारा, थूस्त्रे, ममा, इक कताब लिखन तो बाद नीक्षे नू पागल होना पिया, अरी सोच्चन ते लिखन तो बाद कुछ भी हो जाए, ठीक है, एक्चुली, तो जाराय ममा, पिया, उस लिखन था, थूसरी और भी हो जारा, नीक्षे वांग लिखन तो बाद काको बाद कुछ शिए, noi एक्जार सस्या कीक्षे, सोच सकती सी, इसलए सिर्फ सोच दे तुरी गई, तानुवाद, अगला लेख है, अज दे लेख का लेख, हैंडरी मिलन देख समालो चक दे लफजा मिच, मिलर उस नीरो दी तरह चुप चाप बैठा अपनी बंसरी विजा रहे है, जिस वेले के रोम साड रहे है, होर वी हजा मिलर इसे तरह बैठे हैं, सिर्फ फरकी है, कि मिलर अगदियन लाटावल मू करके बैठा हुए है, इसे समालो चक दे लफजा मिच, मिलर उस अपनी थोड जीवे तिमाही पत्तर बूस्टर दी तरह है, जिदा अपनी बारे कैना सी, कि वो अन राजनीतिक है, अन विद्यक, अन सदाचारक, अन सहकारी, अन साहितिक, अननकूल, अनसमकाली, साधिया जदी जंदगीच, ये जो कुछ है, है कैन ताते कबूल अनदारत, कॉंसेंट्रेशन केंप, हिटलर, स्तालिण, मिशीन गन, सबमेरे, बंब, नारे, गैस, मास्क, जसूस, प्रेस, सैंसर्शिक, हुफिया कैट, एस्प्रीन, हॉलिवुड फिल्मा, राजनीतिक कतल, ये सब कुछ नू थे होर बहुत कुछ नू वेखना थे कुग दना, इसे मिलर दी लिखत वेच, चाईदा है वरगी चीज के देने, और सिर्फ उस हालत दी तरजमानियां, जिदेच लोग कहन, ये बंबांते तमाक्यानल परी दुनियांच, एक इंसानी अवास है, कुछ कर बदल नहीं सकती, फिर भी अवास है, मिलर के से पारदर्शी वेल मच्छ जिदे बेच भाई हुए, उस साबत मनुख दी तरह हैं, जो सब कुछ वेख सकते हैं, पर अपनी थां तो कुछ इंच भी हेल नहीं सकते हैं, ये चेत नहीं, बड़ा चेतन पैसिव रोल है, उन्ती दे प्रती करम हार चुके हैं, अजदा हर लेकर बर्फ दी उस चटान उत बेचा हुए है, जो पल-पल पिगल रही है, ते असी उस हालत वल सरक रहे हैं, जिते ख्यालां दी सुतंतरता देनों देन एक प्यान को गुना समझी जा रहे हैं, ते फिर एक अर्थीन विलेल गिनी जाएगी, कोई भी सोचवान लेख का जदी हालत नू स्वारन जा सदार पुले खानी खा सकता, उन्हें सिर्फ इनू कबूलना है, चलना है, ते लिखत वेचे दा सही भ्यान काइम रखना है, बड़े ठीक लफजा मेचे आज दी उस हालत दा विशलेशन है, जो हालत आज दुनिया पार दे साहित दी चाती वेच ठंडे जाता ते साल है रहे है, एस वेड़े का जी वो गरीब जर्मन नजब मेरे सामनी है, जी दा दर्द हेठा, खुठा उते नहीं हो दा, सिर्फ चाती जरींग दा है, ते वलस दा है, नमा योग, जदों कोई किसे नू मिलता, ते जो कुछ आखदा, की? जदों कोई किसे नू की आखदा, जदों कोई बुद्ध जीवी, एक बुद्ध जीवी नू मिलता, ते साबक नाजी आखदा, जदों एक परा साहतिक, एक परे साहतिक नू ठंडी लड़ाई जयान जोदा आखदा, जदों एक परंपरा वरोधी, एक परंपरा वरोधी नू एक पिछलाग आखदा, जदों कोई पिछला जदो एक परमपरा वरोधी पिछलाग नो एक अवारा गरदा आखता है। जदो एक परियोगवादी नो एक पिछलाग आखता है। जदो एक परियोगवादी नो एक परियोगवादी नो एक पिछलाग आखता है। जदो एक परियोगवादी नो एक पिछलाग आखता है। फड़ो फड़ी। परियोगवादी नो एक परियोगवादी नो एक पिछलाग आखता है। एदा मुडला रूप समुची मनुखता विच खेंडे इतकाद नो जोडन दी एक आई हुंदा है। पर वक्त पाके इतकाद दी मंजिल पिछां रह जांदी है। सक्णियां रस्मारी तांगे तुर्पेंदियां है। चिन्नादियां पो लुप लेयां थे जे पैर संबाड लेगे ता मकसद आसली रूप कदे पो लेखा नहीं पौदा है। मनुखी होन दी रख्या ते उदा विकास मनुख दा मकसद सी ती है। हर देवी देव देदी होन एसे इक देने का नाहां गल कुदरती ताकतां दी ती मुनुखी लोडां दी सी। पामे कई चिन्ना विच ते कई नावां है ठाके गए। पार्ती मिथ्यास विच पृत्वी एक देव पृत्वी दीती है। एक वार पृत्वी दास हो गई तो उने फड़ फुल देन दू इनकार कर देता। काल पया गया। पृत्वी ने गुसे होके उनुँ मारली तीर कमान चुक्या ता पृत्वी गव बनके चेती मल दोड़ गई। आखर पृत्वी ने जदो नुँ फड़ेया तो उने एक शर्त रखी कि जे उनुँ एक वच्छा दे देता जाये तो ओधी छातीच दुद्द उतर आएगा। जो सारी मनुख जात ले बतेरा होईगा। इन जो पृत्वी ने गव दी शेकल्च वच्छा अपना विकास लब्या। उ गव ते वच्छा मा ते पुक्तर दी सूरत पूजे जान दे हां। ग्रीक मिथ्यास विच मां देवी दे खबे हद फुल दी कली फडी हुंदी है। ते खोर पैदाइश दी देवी दा रूप। दो जोडे बच्चेयानों दो हां चातियां विचो दुद्द चुंगारी कौरत दा है। गाया लफज वांग दा लफज वी प्रचीन ग्रीक विच तरती वास्ती सी सो फसलां दी देवी दमेतर तरती मां। इजिप्शियन इसिस वांग बच्चेयान दी ते अन दी राखी दा चेन समझी गई है। कड़ा कुखदा चेन ने डूंगा ते हनेरा पाणी दे कड़े दा शगन असल कुखदी पूजा है। मां देवी दे सिर्ते चुक्या कड़ा मिथ्यास विच अक्सर मिल दा है। अफ्रीकन मिथ्यास विच वी बच्चेनू दुद चुंगारी और दबिंप पूजनी चिननाच शामल है। इजिप्शियन मिथ्यास विच तर्ती मर्द हैं अंबर इस्तरी। कैंदी हन रोज जदो नट अंबर गयास तर्ती नू मिलन होंदी ता मेल दियां कडियां वेले अपनें द्वाले हनेरा कारलांदी। एथो रात बढ़ें सी रे मतलब सूरज नू इपसांद नेंसी एसले उने अंबर नू तर्ती नाल व्या करन तो रोक्या। परंबर ने रेधा आखा मोड के तर्ती नाल व्या कर लिया। इना दे पंच बच्चेयां चो दो पैनाने जदो दो परावा नाल व्या कर लिया। ता अब सी चगड़ें चीक पराने दू जेनू मार देता। इस मरे होई प्रादी इस्तरी ताना इसिस है। इसिस ने सोचया जे उदे कारिक पुत्तर हुन्दा ता उप्योदी निशाने हुन्दा। उदी वान्श अगे तूर दी सोने मोई होई खावन दी लाश लबी सूरज दी मददना लोनू कड़ेक जवाया। ते ओदे मेल तो साच दे इंसाफ दी राखी लेग प्रतापी पुत्तर जम्या। ओरस इसस दी मूर्ती जदो बनाई जान्दी है। वो अपने छाती विच्चो बच्चे नू दुद प्यारी हुन्दी है। मां ते बच्चे दा बेम्ब मनुख़्ी मान्दा इहुजया परतीक बनेया। के ए युनान ते रोम तो हुन्दा सारे यॉरप जफैल गया। एजिप्ट जदो रोमन हकूमत दे कबजे चाया तो रोमना ने लोकां दा दिल जितन ली हुना दी देवी दी मानता अपना ली। हुन रोम चेदा सब तो वड़ा मंदर है। छोटे छोटे यॉरप विच कई थाहन परतानिया विच्वी। ख्याल कीता जान्दा है कि इसाई मात ने मरियम ते क्राइस्ट दे बिम्ब ले इसे इजिप्शिन बिम्ब तो प्रेणना ले सी। जपान दे मिध्यास विच मनुख ने किसमत दे सत देवते कलपे जिनाचो एक बच्चेयां दी राखी लेए। एदा मों हमेशा मेरबान वखाया जन्दें। प्यार विच कूला दे पंग्रिया हुया। ए खुटेई ओके विले और तानू नदियां पार करवांदाया ते मुस्कुरा के बच्चेयां दी राख मंगदाया। एदी रूधी विशालता दा चिन एदा गोड सिर्थे पेठान। इनारी एक देवी चोड़ां दी राखी कर दिया। ते होते ही बच्चेयां दी। हड़ा हनेरियां ते हम लावरां तो बच्चन दी जिते मनुख ने हजारां देवी देवते कलपी होते मनुखी वांच दी रख्या ले मां ते बच्चे दे बेंबवेची कजेया रूप हुई कलपया। तड़ी तडप समें दी हर प्यानक ता विच्चो लंग दी हमेशा सल मेक्सिकन में थ्यास विच तर्ती मा मनुख दी दुखाई हुई बहुत दुखी है ताम भी अपने हुसंदी सदीवी तर्प विच्चो मनुख नू जनम दे रही है। ये जनम जांग दे हथ्यारां दी चामें पड़ दाया ते सैम ता सुकदा तर्ती इंबर दे जलाल नू कुछ फिल्म हां बारे अगला लेख है एक फ्रेंच फीचर फिल्म लास्ट येर इन मारेन बाद किसे पातर दा कोई ना नहीं जिन्दगी दी प्यासी जमें हडमास दी रूप चै एक मर्दामें बुद्वेच स्थान दुनिया दी हर नेमत नल पर या एक होटल ते होटल च रहन दी होर लोग दुनिया दी रोनकता चै उथी एक सदीवी मर्द जमें एक लोग उज़ी यदूर है उदी पूरंता इक मूद ते केंदरित हो जान्दी दुनिया दे लोग उदे मन दी हालत अनुसार कदे उनु तुर्दे विखाई दे हन्दे हन्दे सदीवी तौर देखलोते होए साज भी जरूरी नहीं के उनु उभी सुनाई दें जो सामने पर उनु ड्रम सुनाई दें दे उदे मन दी हालत अनुसार मर्द नु ए यकीन है कि उस औरत नु पिछले वरे भी मिलिया सी इत्थे जा पता नी के थी इपिछला वरा पता नी कैलेंडर दा वरे के मन दे सबर दा फिल्म कुछ नहीं आख दी मनु खदी सोच एक सच्चाई इसले किसी होर स्पष्टता वेच जान दी लोडनी रंदी जिवे औरत नु नहीं खुद जिन्दगी नु दे कोली करार दे उदा लारा चे ते करार रहा हो फिल्म चेक तीसरा मनुख वी है पता नी उस औरत दा खावंद के कौन कहानी ये दे बारे वी चुप है उ तीसरा म कमने घ्रत नुख एक सेम दा चिन है, जिन्दगी दे सेम नु रिष्टे दे किसे वेर्वेच जान दी लोडनी, कहानी होटल दे जिना खंबे या वरांड़हां रुकहां ती बुत लांग भीर राख फिर दुझे है नेरेज परवेश कर रहा है। इस बारे सब दर्शकां दी क्यास अपने हैं। इस बारे सब्सक्राइब। इस बारे सब्सक्राइब। इस बारे सब्सक्राइब। इस बारे सब्सक्राइब। सामर तक दिस्दा है। स्तारां वर्यां पेच्छों इकठेयां सफर दा इतफाक हुन्दा है। कार चल रही है। सडक उत्तेवी ते वक्त दी छती उत्तेवी। ये वक्त बीत्या वक्त भी हैं ते ओन वलावी। इको विले जवे एक कार दोहां वक्ता विच चल रही है। आरत हुन थेव ज्यांती महार है। खंड्रांदी खुदाईचों बीत्य विले आंदे चिन लंदी है। जये पांडे जो हाथ दी छोर नाल वी टोट सक्रे हैं। ते हवा दे चौके नाली। ये पेशाओ दे मंदी हाल दा चिन बनके जिन्दगी नूँ दोरे अर्थ दे जांदे। वो बीत्य हुए पलानू तर्ती दे गरवेचों कट रही है। वो पल वी ओना पंडे आमांगी को समय कीमती भी हां। ते नाजुक वी हाथ लायां वी टुट सक्दे हां ते हवा दे चौके नाली। इना पलानू तक दी संबार दी इस फिलम दी नाईका अपने रोल नूँ सिर्फ निबाँदी नहीं जियों दी है। कहाणी दी डुंगाई इस गल विच्च है कि एप पल ना कटाए जा सकते हैं ना वदाए जा सकते। इप पल जिमें दोहां पातरां दी हत्तों निकल के अपनी तीसरी दे वकरी होंद बांड जांदे हैं। नागमनी दे पाठकान वे जानकारी होड़ी दिल्चस्प लगेगी कि इस फिलम दा स्क्रीन प्ले उस बल्गारियन शायरा बलागा दिमित्रोवा दा लिख्या गया है। जी दिया नजवां उ कई बार नागमनी च पढ़ चुके हैं। सारे फेस्टिवल दी खास कले हैं के हर फिलम चीक नीज है अंदर मुखी ते बार मुखी वे। मनुख दी कलता निजता दी ख्याल दी जाती सुतंतरता नू समझन दी कोशिश वी। ते मनुख नू तवारीक दी रोश्नी वेच वेखन दा यतन भी। ते सिस्टम दी याँ खूबियां देखामियानू पिंडे उत्ते पोगत कें। उदा विच्चो निकल दे स्वालानू निजिठ्धन दा जेरावी। वाइट रोम जै फिलम बना सकना एक सुमाजवादी देश नू मुबारक दा हकदार बना जन्दै। स्वालानू चुप नाल कजन दी था इस निक्के जै देश दी फिलम ने स्क्रीन उते ले आंदा। यह उदा जेरावी है ते वक्त दी लोड हुए। चुप दा दर्द जना पोग दिया हुए इस विशे नू फिलम दी खुली रोष्णी तक ले आउन दी लोड समझ सकती है। दा एर्थ अते लॉंगेस्ट नाइट जिया फिलमा जर्मन राय दी गुला मीनाल जूज दी वक्त दियां तो स्वीरान। सुतंतरता दी जदो जैद सिर्चोक दियां लहुज पेज दियां ते मान दी बहादरी विच्चों भी लंग दियां। कायरता विच्चों भी पर खलों दी नहीं अग्ये तुर दियां। पहले कदम दो बाद अगला कदम चुपकन दी एहमियत देश ने कुछ इंज समझ लें लग दियां। के वाइट रूम जू इनू आज तक लेया है। ए फिलम इस आज दे पैरांच हरकत मंग दियां। वक्करी कौन तों पर इसे गालनों इक होर फिलम फियोवेल फ्रेंड्स विच्वील है। जिते जिन्दगी ता शोग देनाल विखाया है। जो सदारन है आम है ते हांच हां है। और मुश्किल हो देनल विखाया है जो सदारन नहीं ते जो हांच हां नहीं एदा नबेड बड़ा कलात्मक है। वो टीचर जिते नल सिस्टम नू चलना उख्या हो रहे है। एक दिन कलास चुछुप खड़ा रहन दा है वक्त बीत रहे हैं विद्यार्थियां चो एक कोई त्रबक एक हैंदा सी वक्त गवा रहे हैं। टीचर मुस्क्राओं दा है। आखता है हाँ, इसे पल नू डीक रहा सा के तुसी समझ सको के ऐसी वक्त गवा रहे हैं। इही चेतना हरकत दा पहला खड़ा आक है। पात्राँ दी अदाईगी ते फोटोग्राफी दा कमाल नाल वेखन वाले दे मूँँ जो तीसरी गाल निकल दीया है। वो इस हरकत नू वो बारक है। फर्वरी निसो कतर। वेल्जियम दी एक कार्टून फिलम मर मेच। दो क्रेन काले प्यान खंबा वाले खंबा वांगसमांच चूल दे ते लंबिया नुकेलियां चुन्जानल तर्ती उत्ते पैयां बंद पेटियां उचोकदे आपको विच लड़ पैंदे है। एक दी चुन्जच फड़ी होई पेटि दूजा करेन खोल हैंदा है से खोवाम खोईच एक पेटि पासे तो प्रोड जान दिया ते उदे चो एक बंब डिक्के सुमुंदर च पह जान दा है। सुमुंदर दियां मच्चियां मर जान दिया हैं कोई भी मच्चेरा जदो सुमुंदर चो मच्चियां फड़ दया हर मच्ची मोई होई निकल दिया। इसे सुमुंदर चेक जलपरी हुंदी सी, जोदो पाणी चो सिर्च रुक दी सी, कंडे उत्ते बंसरी विजोंदा एक सोना मुंडा मोया जान्दा सी, पर सुमुंदर विचे जोदो मच्छीय मर जान्दी हैं, ये जलपरी भी मर जान्दी है, उदी लाश्च दो पाणी चो जल परी दा आश्रक मर्द वेज में उदी मौत नल अंदरों मर्च जन्द है जिते जमीन उते जल परी दी लाश्रक के गई सी उते चौक नल चिटियां लीकां केच के मौईना करनों वाले ने उदा आकार बढ़ाया सी उदा आश्रक उदे पासे नल खलो के अपने परच्छा में दा आकार भी बढ़ा देंदा है फिर रज के बंसरी वे जाओंदा है ते उदे तस सब वर्च दो में आकार जी उठ दे हन ते दो में रलके स्थरती तो दूर चले जान दे है कार्टून फिल्मानों अजे तक हासे खिड़े ची ले आजामरा सी पर इस फिल्म ने डा गंबीर विशा इस माधियम विच्छो लेया कि इस माधियम नो नमे दे साथ दे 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 दो वड़ियां ताकतां दी खोम खोई जिदे इच मासूम जिन्ना दी खाम खाम होत ते मुहबब दे संगी दा सदीवी दुखान अजेया गंबीर विशासी जिनू जाप दे इस माधियम तो सिवा किसे तरह ये नी पीड ते डूंगा इनल पर दे दे नहीं सी उतारे आ जा पिछले मीने उनी सोकतर दियां फिल्मा दे नैशनल लिवार्ड दी कमेटी विच सांग एक मल्यालम फिलम वेखती नू अन्तां दी चून आई पर फिलम दे आखरी हिसे ने उसे चून नू मत्थे दिया नाडां दा रो बना देता है उस फिलम चिक डॉक्टर दी शक्सियत पैरो पैरो बर्दी अखांचे चा जांदी है कोडियां दे हस्ताल चीक कोडियों दे हत्थों राजी हुंदी है परो दा कारते समाज उनू मुड़के को बूल दाने है डॉक्टर ने सेध दे इस बुत नू एक बुत राश वंग होड़ी होड़ी कड़िया समाज दियां ब बीवी दे साथ होते है अपना हाग को समझा होंदा है पर बीवी नो निरोल इंसानी रिश्ता समझन तो इनकार है उन अरास होके अपने बापकुल चली जंदी है डॉक्टर उदास है पर होड़ी बीवी जोदी इस शक्सिये दाई पहलो समझनों असमर्थ है तो अपने इस पहलो नो सुका संगोड नहीं सकता है समझनों असमर्थ बीवी दे होठा होते इलजाम जया लफज़ों तो जूत दी बीमारी वंग फैल के लोकां दे होठा होते भी आजांते है डॉक्टर नो हस्पताल दी नौकरी तो बरखास्त कर देता जांता है उदास है पर निराश नहीं असलों एकला रिसर्च शुरू कर दे दिन रात लिबाटरीच बठा खोज कर दे नोट्स लिख दे एक दिन उस कुडी दी पैन हों दी है कुडी नू वापस कर ले जाना न चौन दी है डाक्टर उदा सुन दे पर खुश भी कि उस कुडी नू करतों बलावा है कुड कर दी है पर जाके वेख दी है उदा बाप पागल हो चुक है पैनने सिर्फ पागल बाप दी सेवा ले उनू का रंद है उसेवा कर दी है पर उदी पैन दा वतीरा उदे नाल ते बाप नाल एह हुझे है के बाप नू इंज बे आबरू हुंदे हैं वेख के उदे कुडों स हार आनी जानदा उद भाप नों किसे तरहां फार संबालके फे डॉक्टर दा भूः घड़क हों दी है। डॉक्टर दा भुवा उना दोहां ले खुल्ला है, बाप दा इलाज शिरू हुंदे, हस्ताल चे एस डॉक्टर दी खाली था हुंदे, जो नवान डॉक्टर आया हो इस डॉक्टर दी कदर ची, कही वार उनू मिलन होंदे, कुडी नाल भी मुलाकात हुंदे, जड़ी अफ व वो दियां इस कुडी खातर चलियां मुश्कला मनजिल पा जानगी, पहले डॉक्टर दी बीवी हुंदे, तक वो दे कुड़ों तलाक ले चुकी, तलाक वड़ा हाथसा डॉक्टर दी सोच दो बार सी, वनता दा उदास है, उदा कम उखड़ों खड़ जानदे, सरीर नू म मन दी हलत मी, अंदर ली पेडिक वी कास लब दी है, जो कम दी सूरत विच नहीं, तक किसे वी सूरत विच, एक शाम उफुलां दे बगीचे चुस कुडी नू गौनियां वेखदे, तो ओधी अड़के खलो ती हुई सोच शक्ती, ओधे जिसम विच वीक निकास लबना चा ये दे शफाव पाणी कुदरती रोंच वेंदे हैं, पर ये तो अग्ये जिमें सुमाय दियां स्थापत कीमताने बगाने पाणियां नू जोरी अपने खेतां चलाले हुई कुड़ी ने दुझे डॉक्टर नल्व्यादा एक करार किता हुई है, इसलिए इस डॉक्टर दियां बावांच इस सत पंग ते रोंदी ते छट पटन दी है, स्वेर साथ डॉक्टर दे कमरे चो इंज निकल दिया जिमेंक लाश पौड़ियां उतर रही हुई डॉक्टर नो कुड़ी ने कुझे नी दसिया, इसलिए अपने राउन चीक तल्खी नो मिटाके शांत ते सुर्खरू हो जानदे है, फिर लबाटरी ची जानदे है, काम चलीन हो जानदे है, उदाड़या हुई तजर्बा अपना राप आलनदे है, उख कोड़ दे रोगद तो दे काबल नहीं रही, ते दुज़ा डॉक्टर इस डॉक्टर कोड़ कोच दाया, ते डॉक्टर अंतांदा निराश हो के आतमकात कर लगदा है, खुदाया, इसाटिया सोचानू के हुजा सराप है, असी कुझ भी स्थापत की इमता तो अगां सोचन जोगे नहीं रहे, डॉक्टर दी सूर्जी शक्सियत कोड़ों, जिस कुड़ी नू ने नितकिर्ना उदा अरलग्या सान किसे पलो दी किसे लोडवेले उनू अपा सौप दी सार्थत क्यो न होगे, उदे खाकी अंग उस डॉक्टर दे अंगां दी छोर नाल नूरी क्यो न होगे, उदा मन उस मेल दे पाणियांच नहा के हुर्द सुच्चा क्यो न हो गया, जिस मेल दे एक पल ने डॉक्टर नूए ना कुछ दे देता, तो सुमाज इच कोड़ जया रोगदूर करन दा कारण बन सक्या, उसे मेल दे, उसे पल नाल उस कुड़ी दा सत पंके में हो गया, इस कहानी ने सूर्जी रा नूच अड़के, पिर अजडी रा क्यों पढ़ लेया, जिस कटना नाल साइंस दी खो जगे तुर पई, कि एक जियों दी जाग दी कुड़ी इस काबल नहीं सी कि अगान जिंदगी वड़े कासे तुर सकने, कि ओ सुवेर सा डॉक्टर दे कमरे चो इंज नी स साइंस दी खो जगे तुर सकती है, पर स्थापत कीमता दी पैर पता ने किने वड़ देती है, उके ते नी तुर सकते, उस कुड़ी उस रात तो बाज जे सुवेर सा डॉक्टर नुएंज वेक दी, जिवें चड़दा सूरज वेकरी हुवे, ते उदे चानन चापनी जन्दगी दारा पचान दी, दूजे डॉक्टर नाल व्या करलेंदी, तै कहानी पक्कीज गी दे न और नवी अर्थानु खाथ लोण लगया इस कहानी दे, हाथ काम बढ़े, पता दी, साधियां किरतां दी हाथ किन्ना चेर काम बढ़े रहेंगे। मैं 1972 वामशा वरिक्षा नैशनल वार लेई सामने आई यां फिल्मांचो जापया, विशे पक्खों जे कोई फिल्म दर्शिक दियां, रगांचो सौंधी जागदी ते खलूंदी तूर दियां, तो उक कन्नड फिल्म हैं वामशा वरिक्षा संस्कृती नल बजियां ते उदे नल कन्नियां खोल दियां सोचांदी विचकार ये फिल्म तुर्दी है, अपने स्याज चाले हर शोकी चंचलता ते गुसे गिले तू बेर नियाज, हत्थांदी यां दित्यानू दंदानल खोलन वाली कहावत नू चुटलां दी, ये स्यामन कराना है, जिस कारदा पिता सब रुवायता नल जुड़या हुया है, अपने कार कराने दी लेदा विश्वासी पर उदी कटरता ना खर्वी ये ना गुसीरी, उदी खुबसूर्ती होदी ठंडी तीरी ते कमीर होंद वेच्चे, कार्चिक उदी पतनी है, आम सुब संसकारां वड़ी को दासी है, जिदा बाप भी इसे कारदा दासी, ते एक विद्वा नू है, ते एक छोटा ज्या कोतरा, कात्या अलनी कर दे नूं, कर दे रुजाना हर्च हिस्सा नहीं ले सकती, क्योंकि उन्ने विद्वारीती अनुसार अपने वाल नहीं कटवाई, उदे ले ये दुनिया जमें सीखा तो पारली दुनिया, पर एक दिन वो अपनी संज तो कबरा के सोच दिया, जो सीखा तो बारली दुनिया ज़ पैर रख सके, उदे खावन दी विद्वा दूरी रह गई, इसी चड़दी उमरी मौत हो गई, इसी सोच दिया, ये वलेल, शैद उसे दिया दूरी छड़ी विद्वा दिया नू पूरा करंदी चाह है, एक दिन मंदी चाह कार दे बज़र गगे रख दिया, पर उदे ले ये सोच, इनी नमी ते होदे कहलां तो वकरी है कि उनू कबूल नहीं होंदी, पर रात दी कांत विचो जदो उनू कौन अल स पूच दे तो दी, उनू उजर वास्ते कोई दलील नी लब दी, उस्वेरे उठके कात्याणी नू कॉलेश्च दाखल होंदी जाज़त दे दन्दै, कात्याणी वास्ते किताबां दे वरके एक नमी दुनिया हान। उसारा देने ना वरके आंचकों मुदी है, तरकाल पही अपने बच्चे नाल खेट के एक स्कून लब दी है। तो पैदल स्टेशन वाल जांदी कात्याणी नू अपने साइकल दे बठा के स्टेशन तक चड़ दाऊंदे। ये प्रफेसर राजा राओ हमेशा साधी जीतोती चले पेटी हुए, स्चुप चाती संजीता कात्याणी नू वेक वेक सोच दाए कि इस विद्वा दा हमेशा विद्वा रहना क्यों जरूरी है। अपने होंद अपने हथांच लेके कात्याणी दे सामने खलोता हुए, कात्याणी कबरा के कन्ना नू मेट लें दिया, तो चली जन दिया, रात सुपने अपने मोई खावन दी होद्वन नू अपने कोल मैसूस दिया, ये थे फिलम दी डारेक्शन दा कमाल है, क्यों बीते अपने हुआँगर और वर्तमान दा हिस्सा है, नाओनों पिंदे नलों खुणिया जासकते हैं, नाओदे कुड़ों मूँ चुपाया जासकते हैं, पर एस सच्चाईतों भी इनकार नहीं कि ये वोन सारा वर्तमान कदे नहीं बन सकते हैं। वर्त मानवेच जो सकनीता है सुपनेच जोरी उस्था में राजा राउ आजांद है कात्यानी दे संसकार चेतन तौरते इनू नहीं कबूल दे इसलिए यो कबरा के जाग दिये, कबरा के सौन दिये राजा राउ दियां खां रोज कात्यानी दे मूं कोड़ू उत्तर मंग दिया है पर कत्यानी ने अजे ए उत्तर अपने अंदरों लबना है वर्यांदी आदत वी संसकार अमर्गी हुंदी है कात्यानी नुँ वर्यांत वही आगत सी, हर अखी कड़ी वो अपने सौरे कुड़ों सला मंग दी हुंदी से, उनवी कागस उते इसको अखी कड़ी दा वेला लेके एक तरकाल, वो कागस नुँ अपने सौरे दे पैरंकूल राख हुंदी है। कात्यानी अपने माननों हत्थांच संबाल दी राजा रावनों आख देंदी है, के इंज कदी नहीं हो सकेगा, त्यो अपने सौरे दी बीती जिन्दगी विच्चो एक टनावनों सुनोंदी है, के एक वार बच्चे नुँ जनम देन पेच्चो उदी सास कई वर्या ले, मंज जिनाल जोड़ गई सी, सास नुँ एक वार ख्याल आया सी, के उदी मर्दी जिन्दगी स्रीरक सुकां तो वांजी रहे था इंसाफ नहीं, उन्हें कार दी जवान दासी नाडे दर्द फोल लिया ते उन्हों त्यार कीता, के उकार दे मालक नु श्रीरक सुक देवे, कार द दुचितीच पिया होया दासी दे कमरे वल तुरिया, पर बुरूहां कोडो दे पैर अड़ गया, उकदे गान देहली जावल हुंदा, कदे पैर पिछा मूर लेंदा, आखर उन्हें कामना नु जित लिया, पिछां पर्त के जैन नाल अपने कमरेच सौंग या, ते का त्या आसी के आखरी फैसला नहीं, आखरी फैसला कात्यानी दा होईगा, ताम भी, ताम भी उन्हों इस सवाल नू नहीं सोचेगी, पर कुछ सोचना कात्यानी उत्ते, कात्यानी नालों भी पार उसे, इस जिंदगी दा बुलावां से, एक दिन कात्यानी अपने हत्थों परेशा के खुदाया हिंदी फिल्मावां के ते इस पहाड़ी उत्ते कोई मंदर ना होए के जिते जाके साधी का त्यानी पहला रोवे प्रार्त ना करें फिर पत्तर दी मूर्ती कड़ों आखरी फैसला कुछे पर इंज नहीं हुंदा ए विराना उदी जिन्दगी दी सुन दा परती है ते ए पहाड़ी अपने तो उच्छी उदी अपनी होन दी परती है पहाड़ी दी वक्षी चिखा बल दी पही है एक का त्यानी दी बीती जिंदगी दे दुखांत दी परती है चिखा कुल का त्यानी दे पैठ ठंबर दे हन पर फिर अगां तूर दी है जिवें हर दुख वस्था कुछ कैन सुनन्ती मुहताज नहीं रेंदी विया दी पहली राद कात्यानी दे द्वाले पहली वार रांगली तो ती दिस्ती है पर जिन्दगी दी एड़ी परी राद चाजेवी जेडी एक कसर है इस राद सिर्फ ओदा जिकर है एक फिक्रेच मैं अपना बच्चा अपने कोड ले आ सक दी ते कात्याणी निया खांच राजा राव होर भी उच्चा हो जानदा जिस वेली वाक दा क्योंने वो अगले दिन बच्चे नू लेन ले जान दिया ते उसनो उत्थे जाके उनू पता लग दा कि उदे पहले खावन दे शरादां दा देंसे कार्च पंडत को जारी आये होई हान उबार बैंचोते बैटके उडीक दिये कारदी दासीक हम दर्द देले कात्याणी नू वेक के आख दिये तेनू आजनी सी होना चाईदा पर जे आ गई है ता अंदर लंगा अंदरों पंडत को जारी निकल दे विखाई गये हान पड़े चोटे दिलांवाले छोर चुन्ने कात्याणी नू बार बैठी वेक के कूरियां वट्ट दे हंते व्यांग नल तक दे चाक दे लंग जान दे पिच्चो सिरी निवास बार हों दे कात्याणी नू वेक दे पर नखेड दे बावजुदो दा इंसान नाल इंसानी रिष्ता उ सितरा मढ़ियां होए एक दे अंदर आ जा कुछ खालए कात्यानी न अंदर जाके अदब नाल शिरी निवास दे परंकोल बैजान दिया ति अपना बच्चा मंग दिया उदी वास सुनके दुझे कम्रेचो सिरी निवास दी पतनी विया जन दिया ते कात्याणी दा पिता वी जो शिरादा ले आया हुए असे दो में कात्याणी नू मंदा बोल दे हन खास करो दा पिता जो कानून दान हुन करके हर गल कानून नी हवाले नल करता है आकर सिरी निवास दोहनु कम्रेचो बार पेज के कल्या कात्याणी दी गल सुनके आखरी फैसला फिर उदी उत्ते छड दन दे ऐ आक के के तू व्या कित है तैनू घुर बच्चा मिल सकद है पर होन मेनू घुर पोत्रा नहीं मिल सकदा बच्चा उतले कम रेट सुत्ता पे तूझे ले जाना चाओ नहीं आते लाजा। कात्यानी चुप जा पाड़ियां चड़के सुत्ते पर बच्चे कोल जा लेट दीये। सुत्ते बईनू प्यार करतीये। फिर उदे कोल उदे नाल उथे सौंजान दीये। रात लंगन ती आजान दीये। सिरी निवास दी पतने गुसेच है कि आकर उस सारी रात उत्ते क्यों रही। जे बच्चे नू लजाना सी ता चेती नल क्यों नहीं लेके चली गी। आखर सिरी निवास अडोल होली होली पोडियां चड़ताया थी वीखताया, बच्चा उथी चिटाई ती सुत्ता पैदी कात्यानी पतानी केड़ी वेले चली गी सी। सिरी निवास दी चा अग्ये सिर्चुका के वरे गुजर जान दी हन। कात्यानी नू जदों भी बच्चे दी आस लग दी है, आस वी चाली टोट जान दी है। अजही तिन हाथसयां बाद डॉक्टर दी सला हुन दी है कि उनू कदी जाई खत्रेच नहीं पानान चाईदा, सो राजा राओ अपना उप्रेशन करवाके कात्यानी नू इस खत्रे तो बचा लग दी है। पर कात्यानी दी जंदगी बच्चे दी सुन वर्त जान दी है। इसे सुन के कबरा के, वो कॉलेज नौकरी करन लग दी है। उद्रों दा पहला बच्चा जवान होके कॉलेज दाखल हो चुक है। पर जिदा मेल होके भी मेल नहीं बन सकता। बच्चे नू माँ दा सुराग पता लग दाए। तो कॉलेज बदल लग दाए। सिरी निवास उन बहुत बुड़ा हो चुक है। पतनी दी मौत हो चुक है। कार्च सिर्फ ओही पुराणी दासी है। ते जवान पोत्रा। एक दिन सिरी निवास कोई किताब लब दाए। कारदाओ। उतला खुंजाओ खोल दाए। जिते जदी कुछती ट्रंक टोकरियां पही हैं। एक टोकरी चुम माला केरतनी कापी केरतनीय दा नाम पता लगदा है। उदे वडेवडेरियांच कोई केरतनीय नहीं सी। इसलिए दासी कोलोई कई स्वाल कुछ दासी कबरों दी है। पर सिरी निवास दे आदर विच उन्हें उमर गुजारी सी चूठनी बोल सकती। दस्दी है के पेत में अपने प्यो कुलों सुनेयां सी। के सिरी निवास दे प्यो दी कोई उलाद नहीं सी। ना हो सकती सी। उदे पर आविच जदाद संबन दालोब सी। अपनी पत्नी नू एक कीर्तनीय कोडों अलाद हासल करन्दा होकम देता। ये निशानियां से कीर्तनीय दिया है। सिरी निवास दो जदो अपनी हों दी असलियत पता लग दी है कारकराने दी लीदा मान टोट जन्दै। दूसरे दिनों दे प्योदे सराद सन पर होन वो अपने आपनू इस पवित्तर करम दा दिकारी नहीं समय दा है। जिन्दगी दे जै ये थार्तनु वेक्यों वेराग्या जांद है। रंदी उमर लेकार दे त्याग वेच दे तीर्था दे रटन्च शांती लबन दा फैसला करता है। उद्रों कातियानी जिन्दगी दे आखरी सामाती है इक वार पुत्तर नूँ वेक्षणां चोंदी है। जिसले राजा राओ दे पुत्तर नूँ बुला पेच दे सिरी निवास दे त्याग नूँ अजे एक पड़ा होर लंगने तीर थांदी राप्यान तो पहला। कातियानी नू मिलने कातियानी दा पुत्तर जो दो मां खोल पॉंच दे है। हैरान वेक्षणां के उत्तर दादा भी खलोता हुए है। मां दे साप उत्तर दे मेल ले अटके हुए हैं। सारी उमर मां लफज नू सैक दे हुदे कन। जदो अखीरे लफज सोन लग दे हम तो इक शांती नल मर जांदी है। सिरी निवास दे आखरी बोल हैं। कात्यानी तो माफी मंगनायासी पर बहुत देर हुए। आखरी दिरिश है। सिरी निवास लंबे गाउते तुर रहे है। उदा पोत्रा दहली जानू थम के उत्थेकलोता हुए। इक जणा जिमें जिन्दगी नू दियां तैयां अफ रोल के वेख पहुत चुकाय सो जा रहे है। दुझे ने अजे हुना रहां थे घुजरने। इसलिए उत्थेकलोता। जिन्दगी दियां कीमता वक्रियां भी हुं दियां। वेले नल वट दियां भी। किसे विश्वास नू माडा चंगा कही बिना ए फिलम सिर्फ उना दी विच्चों लंग दी है। द्रिष्टी नू ते द्रिष्टी कोन नू चुप ले जे विशाल कर दी जाती है। मुहों कुछ नहीं आखती। इचुप पे दी हट ताकत है। जिन्दगी दा मुतालिया इस फिलम च बहु पक्षी है। इस कहानी दे नाल राजा राओ दे वड़ेपरा दी कहानी वी चल दी है। उदी होन सिर्फ इस्ट्री दी खोज वेच है। जिदे ले उदी सिलोनी विदियार्थनों दी बड़ी मददगार है। पर उन्हों जदों डॉक्टरेट मिल जान दी है। वापस से लोन जान लग दी है। ता हिस्ट्री दा प्रफेसर कब रहा आ जान दा है कि उन्हों दी खोज मदद कौन करेगा। उन्हों अपने देस विच अपने इकोल रखन लियोदे कोड़ी करा है। जो कुछ बारों समाजिक अन्यान देशता है। इही उन्हों दी किर्ट विच न्याँ बढ़ देढ़ा है। दूजी पत्नी उन्हों अपने बच्चे दी लोडवी बार देल दी है। ताके काम चविकन ना पबूए। जाकरों तवारीक दीयां पांज जिल्दा लेखके अपने कामने परेचाड़ दायते मर जान दायते। दूजी पत्नी नाल समाज गुसी है। पर किर्ट वदी शुकर गुजार है। किर्ट दीयां पंजान जिल्दानों एन जो छोचो वेख दी है। जिमें उदे बच्चे दे आंगों। उदे सारी जवानी इस किर्ट दे लेखे लगी हुई है। जिनो अखिर्ट उदे खावन दा पहला पुत्रों दी कुर्बानी दे रूपच वेख दायते। उस मत्रेई मानों नमस्कार करताय। जिन्दगी ता बहुं पक्खी मुतालिया इस फिल्म ने जमें पेश केता हुदे नाल। फिल्मी हुनर एक बहुत वड़ा मास मीडिया सार्थक रूप्ट सामने आया है। नहीं ता तामल उड़िया पंजाबी ते कई हिंदी फिल्मा वेख के अकसर हो दर्दा हुदे। के एड़े मेंगे रौ मेटीरियल नों ते एड़े वड़े वसीले नों कि में अजाइंग वाया जांदे। मैंनों खुशी है कि कंणर फिल्म दे डारेक्टरां गिरीश करनार दे बीवी कारां थूँ एस वरे दे सब तो चंगी डारेक्टर गिणियां गया है। जून 1972 लंदन चुवेखी एक स्वेडिश फिल्म अलवेरा। कुछ लफ़ास हन जो अर्थ गवा जुक्के हन पर कुछ चीज़ां हन जो जिंद्गी अर्थ बन गयां हन। ये फिक्राल विरा फिलम दाया, ते इसे फिक्रे नू जे फिल्मी दुनिया ते लागू करी है, ताल विरा वो फिल्म जापती है, जो फिल्मी दुनिया नू एक डूंगा अर्थ दे गई है, पड़ी साधी कहाने, खबारांच चपी के कटनाव ते अधारत, ते कटनाव ये एक सरक्टन वली है, एक सरकस अधी गुडी ते एक फजी मर्डी के दू जनन मिल्दे हैं, तोहन दे कारूबाइर ते दोहन दे भी ते जीवन, जивें दो देशांदिया सराहद दावाँ गोना दे विचकार विच्य हैं पर उस रहद्दानों चीर के मिल दे हन उस थां ते जो सरहद्दान दे विचकार खाली थां हों दे ते इस खाली थां उते उजना चिर जियों सक दे हन जियों दे हन पर फिल्म दी करामा दे है कि वस्ते रस्ते दे सान लो कि ते वद उस खाली थानु वस्देयां कर गई है खाली थानु ते जंगली का तो वद कुछ भी नहीं से इहो काउना दी सेज इहो काउना दा उला नाइक दा एक दोस्त तो नू समझाँ दा कि कादा तीला खानी अंचे मिनियां चाड़ जाए तक खानों सिर्फ उही तीले दिसने, पर तीले तो अगे सारी दुनिया दा पसार तुंदला हो जान दा है, ना एक इस हकीकत नू जान दा है, पर एक उस हकीकत नू भी जान दा है, जो सिर्फ उस तीले दी हकीकत है, आख दा जे उही तीले सारी दुनिया बान जायता, ते सार असरी दुनिया उस तीलिनेश समाजान दियाNow ती एक तीलिए उस तृरी दुनियान वेखंदा राज भी दस रहे। ऐसका जोало में थे एक डूज्चे तु अक्छाउधिये सुरी कोव्ढर्ण जोलेकर नाइका जान दी है, उदा महबूब होदे ले फौज वेटो नस्या होए है ते अपनी तली उदे सावे पसार के आख दी है मेरी तली, ये मेरी हाथ दी तली, सारी दुनिया दा नक्ष है मेरी मान जर्मन सी, प्यो डैनिश, मान दी मां अमरीकन, प्योदा प्यो बरतानवी ते मेरे दोस्त में तरे तालवी ते फ्रांसी सी, सारी ये सरहदा मेरी तली उते विछिया हुए हाथ ते मैनों सारी तली दी लोड़ है, सारे खात दी ते सारी दुनिया उदी तली हे ठा आ ज़ा दी है पर दुनिया अपनी होंदनू वेखन रई उदे कुड़ो खाउधार नहीं लेसकते इसलिए उदी तली हूँ छेक दी है ते छेको छेक तली दा जथ वो फिलम हो को दी है दर्शेक अपने हाथ दे तली बेख रहे हुं दे हैं। कहानी दे निके निके मोडाओं ते निके निके हाथ से हैं। पर चेते चटक जानू वाले। एक जंगल चड़े के नाइक जदो अपनी फॉजी कोट उते सुनेरी फी ते उदेड़ दे, ते सुनेरी बटन लौन दा, ते कोट नो सिब्लियन बढ़ों दा, तो उनो कोट लई, उनो सदे बढ़तां दी लो रहे, परा एक खेट चीक डरना गड़े हुए, उस तूड़ी द दे डरने निकोट पो आया हुए है, तो में जदो उस खेट कोड़ों लंग दे हैं, तो नाइक डरने दे कोट नो बटन डालें दे, ते इंज नाइक दा कोट से ब्लियन बन जा दे, ते उस दुनिया चे दाखल हो जान दे, जिते डरने गड़े हुए है, इंजे एक वार उ इस तरती दी चीज नहीं संजागती। उदे होठा उते हमेशा एक बर्फ वरगी मुस्कुराथ हुंदी सी, जो लोका नी अखा नी गर्मेश नालवी हुंदी सी, गर्मेश नालवी नहीं सी पंगरती। तेस तपसरे नू पढ़के, कोड़ी इस तरह हास रही हुंदी है। ज कोड़ी ने थोड़ी पैसी अपनी चुत्ती चिसाम भी हुई है। उखो कड़के रोटी दा बिल देन दी है। तो दोस्ताफ रहे। ये तोड़ा पुजद तो बार है। कोड़ी जवाब देन दी है। हाँ। पर जिन्दगी इच कदी हो विला भी होंदै। जो ये नी जी की कीमत हुएगी थे। एफ फिल्म रोटी दी कीमत नो खुली जी बिना कुछ आखियां उस विड़े तक ले जान दी है। जो विड़ा होना दोहानी जरूर जोना है। तो दी कीमत जरूर तार नी है। बिना ही पुछें कि उदी कीमत किन नी है। नवंबर 1972. मल्यालम फिल्म फेस्टिवल अपरेल्च मल्यालम फिल्म फेस्टिवल सी चंगी फिल्म दी चोन ले जोरी विच सांथ इसलिए सारियां फिल्मां कौन अलवे कियां सांथ। निर्देशन दे पकों फिल्मां बहुत कमजोर संथ पर कहानी दे पकों बहुत सारियां फिल्मां चुनन जुरत कीती है एस पखोसादा पंजाब सब तो वेचे है एसलिए मांची के दर्द है मंगाल नी पहल कीती सी पर होन कनड़ते मल्यालम नी भी जुरत कीती है ति हुने ना तिनना जवाना दी जुरत साड़े रश्क बंग दीगे ए एक जवान पर विद्वा आरत स्कू कांडी याजन ली तो शीकारी नु चार इनम्ड याद्स रीच आ घ्यारच विद्वार के जाउन ये दिल्दा इहो जाज़कन है जिदे लिए कोई दारू नहीं दूसरा कामियां दा एक टबर इस उस गेस्ट हाउस दी सफाई कर दा जिदे विच कई तरह दे लोग रहें दे हां चैम पार्थी ना दी इस फिलम विच कामियां दी टबर दी कुडी मसा पंदरा को वरियां दी अन्ता दी मसूम एक जंगली फुल वांग खेड गए है कराईदारा में जो एक जंगे दिल्दा शायर तीक किसी कॉले दा लेक्चरार उनू बड़े पले लग दे है जिना लिए उरूस फुल तोड़के लियां दी है फिर एक अमीर लड़का उती आ रहें दे जो कुडी न अपनी है प्यो तरपदा है पर शक गरीबां दे कीता जा सकता है अमीरा ते नहीं इस कहाने चे शायर दी पातरों सारी विकर्ण वली है वो कुडी हो दी शायरी दी जिंद जान सी वो तो भी होना जमें अद्दा हो दे नाली मत जांदा है पर उस अमीर लड़के ने कदे श शायर दी बापनों एक मुश्कल वेले बचाया सी इसलिए पूरा शक होंदे हो इस अमीर लड़के दी खिलाफ उबासर नहीं सकता है अमीर लड़का शायर नो रो शिराप प्यांदा है तो दी इनी नजर सानी करदा है जमें उदा कैदी हुए शायर दा विद्रों होड़ी शायर अपने आपनों पुलिस से हो अले करदा है कनून दी नजर चो काते लें पर चिंतका दी नजर चो एक बहुत वड़ा स्वालिया फिकर है जिदा जवाप ना जी कनून को लें ना समाज को तीसरी फिलम स्वंबर नादी एक फिलम विच सोनी पड़ी लिखी कुडी एक हान चुन दी है ते करदी मुखालफद नाल जूज दी करनू त्याग देंदी है दो में सुपने अन अल्ल दे कुछ देनिक चंगे होटल वेच फिर माड़े होटल वेच फिर गिरीबां दी बस्ती जारेंदे ये बस्ती चंगे दिल वड़े लोकांदी भी है ते जिस्मानु खुरीतन वेचण वड़े लोकांदी भी इक पासे दो स्याने बंदे हां दुझे पासे जिन्दगी दा सब्तो तल्क स्वाल है रोटी दा स्वाल जिन्दगी उस बंद गली वांग है जिदा कोई पविखने इस स्वामबर नाधी फिलं स्वामबर हुते व्यंग ने उस आले द्वाले हुते व्यंग है जिदे विच्वामबर वर्गी खूबसूरत चंगी चीज लिए कोई था ने अगला है चोथा एक साव आदमी बड़ी मेनत नाल रूटी कमाद है परोदे द्वाड़े दूर नेड़े तक एक अजी बेवसी फैली हुई है जो कमाद है मुश्कल नाल बचा के मान पेज दे माने जुवानती दा व्या करने परोदा शराबी खावंद सारी कमाई ओदे कुणों जोरी कोके शुराब दे हवाले कर दंदा है सारी कमाई जिमिया जाइन चाह रही है साव आदमी कुझ नहीं कर सकता है उजित्थे रेंदा एक शरीफ बड़े मुसल्मान रोज पुत्तर दे खट्तों मार खांदियां वेक दा पर कुझ नहीं कर सकता है उदी पैन जी ही को कुडियों दी वाकप बन दिये जिदा एक छोटा जाब बच्चे है पर जिदा खावंद उन्हों छटके चला गये है उत्यागी कुडी समाज दियां उज्जांदा शिकार है पर उपुझ नह कर सकता है एक कुझ ना कर सकन दियो दी हालत जदों सबर दे प्याले वंग पर जंदिये तो जंग दी खबर सुनके फौज वेज परती हो जंदिये ताकि अपने देश्ता कुझ कर सके अपने नेड़ी दियां ते जाहिरा दिस्तियां कटनावां तो पैदा हुई बेबसी ज जिदे चीक कॉले दा लेक्चरार अपने उस विद्यारतियनों सेथ सुबा प्यार करन लागता है जिदी नुहारोदी मोई मानन मिलती हुंदी है व्या हो जान दे चारवरी उज़र जान दी है पर बीवी परेशान है कि उदा खावंत होदे नल कोई स्रीरिक सबंद क्यों जो निरास कदे होदे कुड़ों कुट्टना अंचान दी है तो इन जो विराग्या जान दा है जिवे होदे बिना होदे ले जोना संबब ना होए आखर एक एस एक साइक्याट्रिस्ट कोण पांच दा है जो मदर फिक्सेशन दा कारन लाब के वना दी जिदगी नों सुबा वकरिष्टेवाल ले जान दा है छेवी फिलम इक फिलम छ मिल दी हड़तान बारे मिल छ नवी मशीन हों दी है ते नाले कटना भी वापर दी है के मालक दी मौत नाल अमरीकन सिख्या दे असर हेट पड़या मालक दा पुतर मिल दा मालक बन जान दा है बहुत सारी कामयानों बेलोड़ा जान के मिल छुकर दिन कामयरो स जाहर करनों दी हन दी गडी उकी रापलन दी हन तो जोरी गड़ी चलाके और फिलम दी उत्तों दी गड़ी लंगा के चला चला उस काम मेती लाश नू चुकि सारी कामे हड दाल दी सौंखन दी हैं मिल बंद हो जान दी है पोख पर फैल जान दिया है मिल दा मालक पुलिस नू मदद ले बिलाँद है पुलिस आ जान दिया पर नाले खबर भी कि सरकार ने मिल अपने हाथ विच ले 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 मालक के तो खेज के आतम हत्या कर लगदा है पर इस खबर दा उना दूझे का में नू कता नहीं लगदा जिनाने मिल नू बंब नाल उड़ा ले लुक दे बंब नू मिल दे अंदर पहुंचा दे हैं तो दे नल बदी तार नू तूर तक विचा के तार दे सिरे नू अगला द यह अग काफी दूर तक पहुंच गई हुंदी है जिस विलियों नू पता लगदा है कि मिल उन्हों से जिद्धी अमीर आदमी दी मलकियत नहीं सरकार दी मलकियत है उस विलियों मिल नू बचान ले अपनियां जानना का तरेज पाके अग्गे वादे हैं एस कहानी नू जि पर जदो अस्थानों ना तो बेमुख हो जाए तो ही सब तो उड़ा दुश्मन है ते नफरत दे काबले ते ओ अस्थान जिन्हों इंच इंच तबाह करना चौंदी होन जे फिरोना दा मित्तर हो सकता है तो ओदी बचा ले उजना भी खत्रेज पा सकते हैं मैनो खुशी है कि इना फिल्मा विच स्वंबर नाधी फिल्मनों इस चौत्थे मल्यालं फिल्म फेस्टिबल दी सब तो चंगी फिल्म होन दा रुतबह मिलियां ते दूसरी चंगी फिल्म चैंपार्थीरं जुणे अंगे मैं 1973